Dear student, welcome to my YouTube channel. आज हम पढ़ने जा रहे हैं विटामिन्स के बारे में। विटामिन्स की खोज देखिए एन आई लूनिन ने अठारह सौ इक्यासी में किया था। अठारह सौ इक्यासी में एन आई लूनिन ने विटामिन्स की खोज की थी। विटामिन मुख्यतः छः प्रकार के होते हैं। वैसे तो विटामिन कई प्रकार के होते हैं, विटामिन के बी के कई पार्ट होते हैं, लेकिन मुख्य विटामिन छः प्रकार के होते हैं। तो इन विटामिनों के रासायनिक नाम जो काफ़ी कठिन लगता है याद करना, आज उसको हम एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। वो ट्रिक है रथ एक टाफी। नाम है ट्रिक का रथ एक ट्रॉफी। इसी टॉफी इसी ट्रिक से हम विटामिन्स के रासायनिक नाम आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे देखिए विटामिन छः प्रकार के होते हैं, ए बी सी डी ई और के। और देखिए ये भी छः है, रा था एक टाफी। तो विटामिन ए का, विटामिन ए का रा हो गया पहले का, तो रा से विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। विटामिन बी था हो गया, था से होता है विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमीन। विटामिन सी का ए, ए से होता है एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन डी का का, का से होता है कोलेकैल्सीफेरॉल। और टा, टा से होता है टोकोफेरॉल और फा से होता है नेफ्थोक्विनो क्विनोन। इस प्रकार से हमें कंफ्यूजन नहीं होगा कि किस विटामिन का कौन सा रासायनिक नाम होता है, नहीं तो ऐसे रट लेते हैं तो भूल जाते हैं कौन सा नाम किस विटामिन का है। तो इस प्रकार याद करने से विटामिन ए का हो गया, विटामिन बी हो गया, ये विटामिन सी ये हो गया, डी ये ई के, ऐसे सभी का नाम याद हो जाएगा रथ एक टाफी के माध्यम से। जैसे विटामिन ए का रेटिनॉल, बी का थायमिन, ए से एस्कॉर्बिक अम्ल, का से कैल्सीफेरॉल, टा से टोकोफेरॉल, फा से नेफ्थोक्विनोन। अब इन विटामिनों की कमी से होने वाले रोग, देखिए विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। और क्या खाने से दूर हो, दूर हो जाता है, तो इसमें दूध, मक्खन, अंडा, मछली आदि खाने से ये रोग आसानी से दूर हो सकता है। विटामिन बी रासायनिक नाम थायमिन, इसकी कमी से रोग बेरी बेरी, अनाज और फलियां खाने से बेरी बेरी रोग दूर हो जाता है। विटामिन सी, सी का नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल से होता है स्कर्वी, इसमें दांत मसूड़ों से खून ब्लड निकलता है। इसमें इसका मुख्य स्रोत होता है खट्टे फल। खट्टे फल में आप आंवला खाइए, नींबू खाइए, संतरा खाइए, ये खट्टे फल विटामिन सी के मुख्य स्रोत होते हैं। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल से होता है सूखा रोग, हड्डियाँ सूख जाती हैं। इसका मुख्य स्रोत है सूर्य का प्रकाश, दूध।
विटामिन ई का होता है टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल की कमी होने से जनन क्षमता में कमी हो जाती है। अंकुरित अनाज यानी कि अंकुरित चना, अंकुरित गेहूँ, ये सब खाने से ये कमी दूर होती है। विटामिन के कैसे नेफ्थोक्विनोन नेफ्थोक्विनोन इसकी कमी होने से ब्लड जब निकलता है तो उसका थक्का जल्दी नहीं जमता है। ब्लड टाइम तक निकलता है जिससे ब्लड की हानि होती है। ये हरे पत्तेदार सब्जियाँ, फलियाँ आदि खाने से इस, ये कमी दूर हो जाती है।